हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel. Friends, सुखी जीवन जीने के लिए क्या करना चाहिए, ऐसा क्या करना चाहिए जिससे हमारा ज़िंदगी सुखी से बीते, और क्या नहीं करना चाहिए, आज की हमारी बातचीत इसी टॉपिक पे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, वीडियो की नई नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाए। फ्रेंड्स, सुखी जीवन जीने के लिए मैं आप लोग के साथ पांच पॉइंट शेयर करूंगी। अगर आप इस पांचों पॉइंट पे ध्यान देंगे, अच्छे से खुशहाल सुखी जीवन जिएंगे। इसमें पहला पॉइंट्स आता है, हमें कभी भी ये ध्यान नहीं देना चाहिए कि दूसरा क्या बोल रहा है। हम लोग ज़्यादातर इसी से डीमोटिवेट हो जाते हैं, टूट जाते हैं, दूसरे हमारे बारे में क्या सोचेंगे, क्या बोल रहे हैं, हम ये काम करेंगे तो लोग हमें क्या कहेंगे, हमें ये काम नहीं करना चाहिए। आप कभी ये सोचते हैं अगर हमारे घर में खाने को नहीं हो तो जो लोग बोलेंगे वो क्या हमें आकर दे देंगे? कभी नहीं देंगे। और ना ही हमारे पास ज़्यादा पैसे होगा तो हम उन्हें देंगे। फिर हम दूसरों की बातों पर क्यों ध्यान दें कि लोग हमें क्या कहेंगे? नहीं, आपको जिस काम में आपके मन को तसल्ली मिलता है, आप जो काम कर सकते हैं करें। कभी ये ना सोचें कि लोग क्या कहेंगे। लोगों का काम है कहना, हम सुनेंगे इस कान से और निकालेंगे इस कान से। तो कभी भी दूसरों के बारे में सोचकर अपना जीवन खराब ना करें, अपना जीवन सुखी बनाएं। जो काम आपको अच्छा लगता है ज़रूर करें, दूसरों की चिंता कभी ना करें। इसमें दूसरा पॉइंट्स आता है फ्रेंड्स कि हम सुखी इसलिए नहीं रहते हैं, हम अपने जीवन की तुलना दूसरों से करने लगते हैं। अरे उसके पास तो बहुत पैसा है, बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, बड़ा मकान है, वो बहुत सुखी से रहता होगा, हम तो इतना पैसा कमाते हैं, हम ये सब अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। ये सब सोचकर हम अपने जीवन को नर्क बनाना शुरू कर देते हैं, दुखी रहना शुरू कर देते हैं। ये बताइए कि बड़ी गाड़ियाँ, ज़्यादा पैसे, बड़े मकान से ही सुखी जीवन होता है? सुखी जीवन जीने के लिए लकड़ी का, पत्तों का घर भी काफ़ी होता है, बस खुशियाँ चाहिए। बड़ा घर, ज़्यादा पैसा, बड़ी गाड़ियाँ, इन सब चीज़ों से कभी खुशियाँ नहीं मिलती है। इन सब चीज़ों से हम कभी सुखी जीवन नहीं जी सकते हैं। सुखी जीवन जीने के लिए मन की शांति, परिवार की खुशियाँ, ये दो पॉइंट ही है जिससे हम सुखी जीवन जी सकते हैं। अगर आपके घर में थोड़े पैसे आते हैं, उसी से आपके मन को शांति है, आपके परिवार में खुशियाँ हैं, तो ज़्यादा पैसे और बड़ी गाड़ियाँ, बड़े घर की कोई ज़रूरत नहीं है। आप थोड़े पैसे में ही खुश रह लेंगे। और मन की शांति, परिवार की खुशियाँ अगर नहीं है तो कितना भी पैसा कमा लें, कभी भी आप सुखी जीवन नहीं जी पाएंगे। इसमें तीसरा पॉइंट्स आता है फ्रेंड्स, खुश रहना।
सुखी जीवन जीने के लिए अपने आप को खुश रखना बहुत ज़रूरी है। जब तक हम खुश नहीं रहेंगे कभी भी हम स्वस्थ नहीं रहेंगे, और स्वस्थ नहीं रहेंगे तो कभी भी हम सुखी जीवन नहीं जी सकते हैं। आप सभी को पता होगा, खुश नहीं रहने के कारण ही बहुत सी बीमारियां दस्तक देती है। अगर बीमारियां आपके घर में दस्तक दे दी तो आप कभी सुखी जीवन नहीं जी सकते हो। तो आपके पास जितना है, जो है, उसी में खुश रहने की आदत डालिए। कभी भी ज़्यादा सोचकर अपने जीवन को बर्बाद मत कीजिए। जो आज आपके पास अवेलेबल है उसी में खुश रहकर अपने जीवन को सुखी बनाइए। इसमें चौथा पॉइंट्स है फ्रेंड्स, अपने आप से प्यार करें, अपने ऊपर ध्यान दें। अपने ऊपर ध्यान देंगे हम तभी हम अपने आप को पहचान पाएंगे हम क्या हैं। आपके अंदर जो कमियां हैं उसे दूर करने की कोशिश करें और आपके अंदर जो अच्छाई है उस पर अपना ध्यान केंद्रित करें। अगर आप अपने अंदर की अच्छाइयों को पहचान जाएंगे, उस पर काम करना शुरू कर देंगे तो हमेशा खुश रहेंगे, हमेशा स्वस्थ रहेंगे। और जब आप खुश रहने लगेंगे तो बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे तो आप ज़्यादा सुखी जीवन जी सकते हैं। आज के डेट में जो स्वस्थ है उससे बेहतर ज़िंदगी कोई नहीं जी रहा है। ज़्यादा भागम भाग करने से हमारी ज़िंदगी सुखी नहीं होती है। अगर हम थोड़े में खुश हैं, स्वस्थ हैं तो हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी है। इसमें पांचवा पॉइंट्स आता है फ्रेंड्स, सुखी जीवन जीने के लिए हमेशा अपने स्वास्थ्य पर ज़रूर ध्यान दें। हमेशा हेल्दी भोजन करें, कोशिश करें कि हम नियमित रूप से कोई भी व्यायाम कर सकें जिससे हमारा शरीर स्वस्थ रहे। भोजन जो भी हम कर रहे हैं वो शुद्ध हो, हेल्दी हो। हेल्दी भोजन करना बहुत ज़रूरी है। और हमेशा अपने आप को तनाव से, चिंता से दूर रखें। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि चिंता ऐसी कीड़ा है जो हमारी चिता बना देती है। अगर हम तनाव से, चिंता से अपने आप को दूर नहीं किए तो एक दिन चिंता हमारी चिता खड़ा कर देगी। जो होना होगा वो होके ही रहेगा, वो आपके हमारे किसी के चाहने से वो टलेगा नहीं। जो हमारे ज़िंदगी में भगवान को करना है वो करेंगे ही करेंगे, उसे हम और आप बदल नहीं सकते हैं। तो उसको लेकर अपने शरीर को कष्ट क्यों देना है? चिंता तनाव में हम ज़्यादा डूबे रहेंगे तो हम कभी स्वस्थ नहीं रहेंगे, और स्वस्थ नहीं रहेंगे तो हम कभी खुश नहीं रहेंगे, और खुश नहीं रहेंगे तो हम सुखी जीवन कभी नहीं जी पाएंगे। मैं आप लोग को पहले ही बताई कि सुखी जीवन जीने के लिए खुश रहना और स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है। अगर हम खुश नहीं रहेंगे तो कभी सुखी जीवन नहीं जी पाएंगे, और शरीर से स्वस्थ नहीं रहेंगे तो हम सुखी जीवन नहीं जी पाएंगे।
अगर हमारे पास पैसे कम है, प्रॉपर्टी कम है, कोई बात नहीं, अगर हम उसी में खुश रहते हैं, हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, तो एक Happy Life जिएंगे, सुखी जीवन जिएंगे। तो फ्रेंड्स, सुखी जीवन जीने के लिए मैं ये जो 5 पॉइंट आप लोग के साथ शेयर की, इसको अपने ज़िंदगी में ज़रूर उतारें, ज़रूर अपनाएं, अपना कर देखिएगा, सुख शांति से ज़िंदगी जिएंगे। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं, मैंने जो कहा वो सही है या नहीं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपकी एक कमेंट से मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है, बहुत हिम्मत मिलती है, मैं और अच्छे अच्छे वीडियो लाने की कोशिश करती हूँ। तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा। ऐसे ही अच्छी बातों के साथ फिर मिलेंगे। Bye bye.